हेलो क्लास, रिसर्च का क्लासेस कंटिन्यू चल रही है। तो अभी तक जो भी रिसर्च का introduction, definition, benefits, ethical aspects वगैरह जो अभी तक समझ में आया होगा आप लोगों को। अगर इसी क्लास को फर्स्ट टाइम रिसर्च में कोई देख रही है तो ऊपर दिया हुआ एक आई बटन है, उसको क्लिक कर लेना, रिसर्च का प्लेलिस्ट आ जाएगा, उसमें से शुरुआत से लेके अभी तक जो क्लासेस है वो आ जाएगा। तो शुरू से ही पढ़ के आ जाए तो आपका कंटिन्यूटी मिलेगा। सो, आज का टॉपिक है nursing Research में स्टेप्स इन Scientific Method, ठीक है। Steps in Scientific Method. Scientific Method में सबसे पहला स्टेप होता है स्टेट द प्रॉब्लम, ठीक है। क्योंकि आपको मैंने रिसर्च में पहले बता चुका है what is research, searching for the solution of a question या searching for the solution of a problem is research, ठीक है। तो Scientific Method में सबसे पहला स्टेप होता है स्टेट योर प्रॉब्लम या स्टेट योर क्वेश्चन। ये अपने का फॉर्मुलेशन वाला टॉपिक्स आगे आएगा, लेकिन ये सिंपल भाषा में मैं समझा रहा हूँ। आपका रिसर्च करने के लिए सबसे पहले आपको समस्या पता होना चाहिए, ठीक है। What is your problem, what is your question, उसको सही तरीके से समझ में आना चाहिए, देन ओनली आप उसका उत्तर ढूंढ सकता है। ये क्लियर हो गया। ये नेक्स्ट स्टेप हमारे है रिसर्च द प्रॉब्लम, ठीक है। रिसर्च द प्रॉब्लम माने जो प्रॉब्लम के बारे में जानकारी ले, दैट इज कलेक्ट इंफॉर्मेशंस। वो प्रॉब्लम के अंदर जो भी जानकारी प्राप्त कितना कर सकता है उसके अंदर प्राप्त कर लीजिए। मैं इसको सबसे आखिरी में एक एग्जाम्पल के द्वारा आपको समझा दूंगा, अभी सिर्फ एक्सप्लेनेशन सुन के आगे बढ़ देता हूँ, ठीक है। नेक्स्ट इज प्रॉब्लम हमने स्टेट किया, प्रॉब्लम के बारे में हमने सर्च कर लिया, then we form a hypothesis. Hypothesis ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम में, डिफाइन हाइपोथेसिस। हाइपोथेसिस का भी आगे क्लासेस में एलाबोरेटेड डिस्क्रिप्शन आएगा। अभी मैं इतना बताऊंगा, any theory which is unproven, ठीक है, that can be called as hypothesis. माने uh, कोई साबित नहीं किया अपनी असम्पशंस को एक आ, अपना रिसर्च लैंग्वेज में हाइपोथेसिस बता सकता है, ठीक है। मेरे को ये लग रही है इसका कारण ये हो सकता है, प्रूव किया है क्या? नहीं, प्रूव नहीं किया, मेरे को लग रही है, that is known as hypothesis. Any factor या any theory which is not proven, our assumptions can be called as hypothesis. Clear है? आपने हाइपोथेसिस फॉर्म किया है, फॉर्म करने के बाद टेस्ट द हाइपोथेसिस, ठीक है, उस हाइपोथेसिस को टेस्ट करना चाहिए। ये सबसे आखिरी में विद एन एग्जाम्पल मैं पूरी एक्सप्लेन करेंगे तो आपको एक एक स्टेप का समझ में आ जाएगा। ये टेस्ट द हाइपोथेसिस।
Observe, record and analysis data. जो भी आपको डेटा मिल रहा है उसको ऑब्जर्व करो, रिकॉर्ड करो एंड एनालिसिस करो, ठीक है। सो, उसमें से आपका हाइपोथेसिस सही है गलत है ये समझ में आ जाएगा आपको। स्टेट द कंक्लूजन. कंक्लूजन का मतलब आपका समरी, आपको ये आपका हाइपोथेसिस सही था गलत था ये समझ में आ, ठीक है, ठीक है। अब मैं एक एग्जाम्पल के द्वारा आपको ये पूरी स्टेप समझा रहा हूँ, ठीक है। सुबह आप उठ रही है, सुबह when you are waking up in morning आपको हेडेक हो रही है, ठीक है, हेडेक आपको लगना शुरू हो गया। तो आपने आपको प्रॉब्लम क्या है, you are having a headache, that is a problem, ठीक है। सो रिसर्च द प्रॉब्लम, आप उस चीज़ को समझना शुरू कर लिए, मेरे को हेडेक क्यों हो रही है यार, क्या है ये, आम, कल रात को आम, सोने के पहले क्या मैंने पानी पिया था, या मैं कोई टेंशन में सोया था, या मेरे को रात में नींद नहीं आया, या मैं नेक्स्ट नेटफ्लिक्स या सोशल मीडिया रात में चलाता रहा, क्या है, इस तरीके से मैं उस प्रॉब्लम को समझने के लिए कोशिश करेंगे, ठीक है। तो ये स्टेप भी हो गया। नेक्स्ट, फॉर्म ए हाइपोथेसिस। जब आपको लगेगा कि यार कल रात को मैं रात भर थोड़ा सा क्या है ज़्यादा ही टाइम पे आ, मैं मोबाइल वगैरह चलाता रहा, वो भी ब्राइट स्क्रीन में, शायद उसकी वजह से मेरे को हेडेक हो रहा होगा, ठीक है। तो ये एक असम्पशन में आ गया, आपको हाइपोथेसिस में आ गया, आपको लग रही है ये हेडेक होने के कारण शायद मैं रात भर मोबाइल चलाया था या थोड़ा ज़्यादा टाइम चलाया था, वो भी ब्राइट स्क्रीन में, तो मेरी नींद पूरी नहीं हो गया होगा, उसकी वजह से मेरे को हेडेक लग रहा होगा। तो ये आपकी हाइपोथेसिस हो गया, ठीक है। Next, test the hypothesis. Test the hypothesis माने क्या होगा, तो अगला दिन आपको आ, सो जाएंगे तो आप जल्दी मोबाइल बंद करके, मतलब अगर दो बजे तक मोबाइल चला लिया तो बारह बजे ही मोबाइल बंद करके आप जल्दी सो गया, ठीक है। तो ये एक टेस्टिंग है, क्योंकि आपका आपको ऐसे लग रहा है कहीं ना कहीं मैं रात भर मोबाइल दो बजे तक चलाया, उसकी वजह से आपको कोई प्रॉब्लम हो रहा है, तो ये आपकी हाइपोथेसिस है। उसको आप टेस्ट करने के लिए क्या करेंगे, आप तो बारह बजे ही मोबाइल बंद करके आप आराम से सोना शुरू हो गया। तो फिर अगला दिन ये observe, record and analysis data. अब अगला दिन सुबह उठेगा, आपको अगर हेडेक नहीं है, ठीक है, उसमें से लगभग समझ में आ जाएगा ये आपकी हाइपोथेसिस सही है। मतलब आपने लंबा टाइम तक मोबाइल चला के आप सो गया था, प्रॉपरली नहीं सो, उसके लिए हेडेक आ गया, ठीक है। तो अगर उसके बाद भी जैसे मोबाइल स्विच ऑफ जल्दी करने के बाद सुबह उठ रही है तभी भी आपको हेडेक है, तो इसका मतलब आपको हाइपोथेसिस गलत था, ये मोबाइल से आपको हेडेक का कोई कनेक्शन नहीं है। आप समझ में आ गया ना।
आपने एक हाइपोथेसिस में ये, ये लगा आप मोबाइल चला के रात को दो दो बजे तक मोबाइल चला रहे थे, उसकी वजह से आपको हेडेक लगा। अगला दिन मोबाइल जल्दी आपने बंद कर दिया तो सुबह, अ, उठेगा तब आपको अगर हेडेक नहीं है तो आपका ये हाइपोथेसिस असम्पशन सही था। उसके बाद भी आपको हेडेक अगर हो रही है, इसका मतलब आपका हाइपोथेसिस गलत था, ठीक है। सो स्टेट द कंक्लूजन. सो आखिरी में आपको ये कंक्लूड करना पड़ेगा। अ, अगर आपका हेडेक नहीं है तो आपका कंक्लूजन में यही आ सकता है कि आप मोबाइल चला के, अ, सो रहे थे इसलिए आपको दिक्कत हो रही है। अगर वो नहीं है, उसके बाद भी हेडेक हो रही है तो आपका कंक्लूजन ये लगेगा कि आपका हाइपोथेसिस गलत है। फिर आपको दोबारा स्टेप टू से दोबारा स्टार्ट करेंगे, आप करें, कलेक्ट करेंगे क्या था प्रॉब्लम, ठीक है। तो फिर फॉर्म है हाइपोथेसिस, वही स्टेप रिपीट करेंगे। तो इस तरीके से एक्सपेरिमेंट करके कहीं ना कहीं आपको कंक्लूजन में आ जाएगा। This is the steps in a scientific method, ठीक है। ये रिसर्च में भी इस तरीके से ही चलता है। Scientific Method में मैंने एक्सप्लेन किया, ये यूनिवर्सिटी पॉइंट ऑफ व्यू से ये, अ, कभी-कभी पूछा हुआ मैंने देखा हुआ है, ठीक है। सो इस चीज़ को समझ लिया होगा आपको। जैसे मैं हमें हर क्लास को बताता हूँ, ये रिसर्च का क्लासेस सबको बेनिफिशियल हो, आप इस चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें और आपका जितना व्यूज़ वगैरह बढ़ता जाएगा, टीचर्स को भी थोड़ा अच्छा लगेगा। तो आगे और क्लासेस लेने के लिए और सब्जेक्ट्स है, साइकोलॉजी है, एडमिनिस्ट्रेशन है, ये सब लेने शुरू कर लेंगे, थोड़ा, उस तरीके से व्यूज़ वगैरह बढ़ रहे हैं तो, तो आप अपनी फ्रेंड्स को शेयर कर देना, ठीक है। Okay, may God bless you all. जय हिंद।